हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें STV Haryana news.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Haryana News. मैं हूँ आपके साथ मनीषा झा। Halla Bol में आज हम बात कर रहे हैं बढ़ते प्रदूषण का जिम्मेदार कौन है, कैसे उससे बचा जा सकता है, आपके क्षेत्र का क्या हाल है और कैसे इन सबसे अब पार पाया जाएगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। आप इस कार्यक्रम के जरिए हम तक अपनी आवाज पहुंचा सकते हैं। आपकी आवाज को सरकार तक पहुंचाना हमारा दायित्व है। नंबर हम आपको दिखाएंगे आपके टीवी स्क्रीन पर, उस पर आप फोन कर सकते हैं और अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। दिल्ली एनसीआर की हवा जानलेवा साबित हो सकती है। अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो ये आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। अपने आप को आप इस जहरीली हवा से कैसे सुरक्षित रखेंगे, ये दायित्व, तो ये जिम्मेदारी आपकी होगी, क्योंकि हवा में प्रदूषण लगातार बढ़ रहा है और उससे बचना कैसे है ये आपको खुद सोचना होगा। सरकार और प्रशासन भले ही आपके लिए जिस भी स्तर पर काम करे, लेकिन आपके खुद की सुरक्षा सबसे पहले आपकी जिम्मेदारी है। नंबर्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं, आपके क्षेत्र का क्या हाल है वो आप हमें बता सकते हैं। आपकी बात को सरकार तक पहुंचाना ये हमारी जिम्मेदारी है। नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर, इस पर आप कॉल करें और अपनी राय हम तक पहुंचाएं। हरियाणा में प्रदूषण का कहर, प्रदेश की हवा में जहर घुल रहा है, तो आखिर इसके पीछे जिम्मेदार कौन है? क्या मात्र पराली जलाने से ही इतना प्रदूषण हुआ है? आतिशबाजी भी इसके पीछे की वजह है, और जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, जो बड़े बड़े निर्माणाधीन इमारतें हैं, क्या वो भी इसके पीछे जिम्मेदार है? और अगर इन सब पर रोक लगा दी गई है तो फिर भी क्यों नहीं प्रदूषण कम हो रहा है? हेल्थ इमरजेंसी लागू कर दी गई है। आप ये सोचिए कि स्थिति कितनी बद से बदतर होती जा रही है। जिस हवा में आप सांस लेते हैं जिंदगी के लिए, जीने के लिए, वही आपकी मौत का कारण भी बन सकती है। और ऐसे में आपको सजग रहना होगा, आपको सचेत रहना होगा और ये समझना होगा कि आप अपनी रक्षा, अपनी सुरक्षा और अपनों की सुरक्षा किस तरीके से कर सकते हैं। डॉक्टर्स भी सलाह दे रहे हैं कि आप कैसे बच सकते हैं और कौन-कौन से वो उपाय हैं जिसे अपनाकर आप दूषित हवा में सांस लेने से बच सकते हैं। अगर जब तक बहुत ज्यादा जरूरी ना हो आप घर से बाहर ना निकले। अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो पूरे बाजू के कपड़े पहने। इसके अलावा आप अच्छी गुणवत्ता का मास्क का इस्तेमाल करें और इन तमाम चीजों को देखते हुए, इन तमाम उपायों को अपनाते हुए आप अपनी रक्षा कर सकते हैं। अगर आप अस्थमा के मरीज हैं, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, कोई भी ऐसी परेशानी है, तो अपनी दवाइयां साथ लेकर चले और डॉक्टर से सलाह जरूर लें।
ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर के तमाम अलग अलग क्षेत्रों की तस्वीर है और इन तस्वीर में आप देख सकते हैं ये तस्वीर जो है वो दिन की तस्वीर है, कोई सुबह की तस्वीर है, लेकिन जो विजिबिलिटी है वो बेहद कम हो गई है। और ना सिर्फ यह आपके आपके ऊपर हावी हो रहा है, ना सिर्फ आपके लिए जानलेवा साबित हो रहा है क्योंकि आप यहाँ पर सांस ले रहे हैं, बल्कि एक और वजह है वो है दुर्घटना। विजिबिलिटी लगातार कम हो रही है, जैसे इसमें दुर्घटनाएं बढ़ रही है और एक ऐसा मामला हमने देखा भी है और लगातार ऐसे अब कई मामले सामने आएंगे जहां कम विजिबिलिटी के चलते दुर्घटनाएं होंगी। और इन जिलों में प्रदूषण की मार है वो ग्राफिक्स के जरिए आपको दिखा रहे हैं। फतेहाबाद में आठ सौ तिरासी, झज्जर में सात सौ, जींद में छह सौ, ये AQI का लेवल है। और प्रदूषित हवा से बचाव कैसे करें? घर के अंदर की गुणवत्ता जो हवा की है उसे बेहतर रखें, दरवाजे और खिड़कियां बंद रखें, एयर प्यूरिफायर भी लगाएं, पूरी बाजू के कपड़े पहनकर ही घर से बाहर निकले, अपने चेहरे को अच्छी गुणवत्ता के मास्क से ढकें, गर्भवती महिलाएं घर में रहने के दौरान भी मास्क पहने, अस्थमा के मरीज दवाइयां हमेशा अपने साथ में रखें, घर के बाहर किए जाने वाले व्यायाम से बचें, अपने घर के आसपास प्रदूषण कम करने के लिए पेड़ पौधे लगाएं, हवा को फिल्टर करने वाले पौधों घर को घर में लगाएं, साथ ही अदरक और तुलसी की चाय पिए, सांसों से शरीर में पहुंचे जहर को बाहर निकालने के लिए ज्यादा से ज्यादा मात्रा में पानी पिए, दिन में तकरीबन चार लीटर पानी पिए, अपने आहार में विटामिन सी, हल्दी, गुड़ और अखरोट आदि का सेवन करें, साइकिलिंग करने से बचे, ज्यादा देर तक पैदल ना चले। ये वो तमाम छोटे छोटे उपाय हैं जिन्हें आप फिलहाल अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में ला सकते हैं, इन्हें अपना सकते हैं और अपने आप को और अपनों को सुरक्षित रख सकते हैं। नंबर्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं, इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं, अपने विचारों को हमसे साझा कर सकते हैं ताकि हम उसे सरकार तक पहुंचाएं। अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। साथ ही आपके क्षेत्र में क्या हाल है, वहां प्रदूषण कितना है, लोगों को क्या परेशानियां हो रही है और कैसे लोग उससे बच रहे हैं, कौन सा वर्ग है यानी कि कौन से उम्र का वो वर्ग है जो सबसे ज्यादा इससे प्रभावित हो रहा है। वैसे जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि प्रदूषण लगातार बढ़ रहा है, सबसे ज्यादा असर छोटे बच्चों और बुजुर्गों पर पड़ रहा है, तो उन्हें किस तरीके से सावधानी बरतनी है, इन तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए आपको आजकल घर से बाहर निकलने से पहले सोचना होगा। आप कॉल कर सकते हैं, नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। और आज Halla Bol में सवाल हम ये पूछ रहे हैं कि क्या सिर्फ पराली जलाने से प्रदूषण बढ़ रहा है? प्रदूषण को लेकर प्रशासन कितना सजग है और प्रशासन क्या आनाकानी कर रहा है और कब तक लोगों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ किया जाएगा? क्या लोगों की जान की कीमत इतनी कम है कि इस तरफ कोई विशेष ध्यान नहीं दिया जा रहा है? प्रदूषण का सॉल्यूशन क्या है? ये जो तस्वीर हम देख रहे हैं, ये जो स्थिति हम देख रहे हैं जो बद से बदतर हो रही है, कुछ तो इसका उपाय होगा, कुछ तो इसका विकल्प होगा। सरकार कहाँ है, प्रशासन कहाँ है और क्यों नहीं उस उपाय को, उस विकल्प को अपना रही है?
जानलेवा प्रदूषण का जिम्मेदार कौन है? प्रशासन भी है, सरकार भी और आम जनता खुद भी इसकी जिम्मेदार है। अगर आप थोड़े सजग रहेंगे, सचेत रहेंगे, जागरूक रहेंगे तो ऐसी परेशानियों को भले ही खत्म ना किया जा सके, लेकिन इसे कम जरूर किया जा सकता है। आपके शहर का हाल क्या है? इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं। नंबर्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। नंबर्स पे कॉल करें और अपनी राय Haryana News के Halla Bol के प्लेटफॉर्म पर रखें, ताकि आपकी राय को हम सरकार तक पहुंचा सके, ताकि आपकी परेशानियों को हम सत्ताधीन तक पहुंचा सके, वो आपकी परेशानियों का हल निकालेंगे। और एक तरफ हम देख रहे हैं पराली जलाए जाने को बड़ा कारण माना जा रहा है, दूसरी तरफ जो गाड़ियों से प्रदूषण निकलता है उसको बड़ा कारण माना जा रहा है। सोनीपत से विजेंद्र चिकारा जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। विजेंद्र जी, अपनी राय रखें सर।
राय ये है जी, यहाँ सोनीपत के जुआ गांव में बहुत बुरा हाल है, घर से बाहर निकलना लोगों का मुश्किल हो रहा है।
जी।
और यहाँ ऐसा लगता है जैसे एलपीजी गैस की बदबू आती है, इस तरह से बुरा हाल है, यानी कि आंखों में जलन और सीने में जलन होती है लोगों को।
जी। बिल्कुल, और यही परेशानियां सभी को हो रही है। आंखों में जलन की शिकायत आ रही है, चेहरे पर जलन की शिकायतें आ रही है। बहुत शुक्रिया आपका अपनी राय रखने के लिए। तो देखिए, जनता की परेशानी है जो सरकार समझ सकती है, प्रशासन सुन सकता है और इसका निवारण करने की कोशिश तो कम से कम कर ही सकता है। पराली को हम दोष देते हैं, पराली को हम जिम्मेदार ठहराते हैं, लेकिन अगर किसान पराली ना जलाए तो आप अगर किसान को विकल्प देंगे तो पराली वो नहीं जलाएंगे। वो लगातार सरकार से मांग कर रहे हैं सब्सिडी की, वो विकल्प की मांग कर रहे हैं, सरकार उन्हें विकल्प दे, ऐसे में पराली नहीं जलाई जाएगी। प्रदूषित हवा से बचाव कैसे करें, वो लगातार ग्राफिक्स के जरिए आपको हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो Halla Bol में आज हम सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर प्रदूषित होते हवा से हम कैसे बचे, इस प्रदूषित वातावरण में सांस लेने से कैसे बचे और कैसे अपने आप को हम सुरक्षित रख सकते हैं। पराली की बात हम कर रहे हैं, प्रदूषण की बात हम कर रहे हैं और जो बड़ी बड़ी इमारतें बनाई जा रही हैं, जो निर्माणाधीन इमारतें हैं जहां से प्रदूषण फैल रहा है, उसको कुछ दिनों के लिए रोक लिया गया है। दिल्ली एनसीआर में हम जिस तरीके से हालात देख रहे हैं, हेल्थ इमरजेंसी लागू कर दी गई है। पांच नवंबर तक स्कूल बंद कर दिए गए हैं क्योंकि इसका प्रभाव बच्चों पर पड़ रहा है। सोनीपत से कॉलर बलवान हमारे साथ जुड़े हैं। बलवान जी, अपनी राय रखें सर।
ये जी पराली पे दोष लगा रहे किसानों पे।
जी।
हाँ, ये बड़ी बड़ी फैक्ट्री हमारे पास भी चल रही, धुआं उगल रही है, किसानों पे केस दर्ज कर रहे, उन पर कोई कार्रवाई नहीं।
हम्म।
ये क्या मतलब वो?
बिल्कुल, और इसी का जवाब हम सरकार से मांग रहे हैं कि विकल्प अगर सरकार नहीं दे रही तो पराली जलाने से मना कैसे कर सकती है। बहुत शुक्रिया आपका अपनी राय रखने के लिए। नंबर्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं, इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं और अपनी राय Halla Bol के माध्यम से सरकार तक पहुंचा सकते हैं। आपके क्षेत्र में क्या हाल है, आपकी क्या परेशानियां हैं, वो आप हम तक साझा कर सकते हैं। वायु प्रदूषण लगातार बढ़ रहा है, एयर क्वालिटी इंडेक्स लगातार खराब होता जा रहा है। ग्राफिक्स के जरिए हम आपको हर क्षेत्र का हाल दिखा रहे हैं। हम आपको ये भी बता रहे हैं ग्राफिक्स के जरिए कि आप अपनी रक्षा कैसे कर सकते हैं। हम आपको ये भी बता रहे हैं कि आखिर इसकी वजह क्या है, इसका जिम्मेदार कौन है और कैसे इससे बचा जा सकता है। प्रदूषण को लेकर सरकार कितना कितनी सजग है, प्रशासन कितना सजग है, क्या प्रशासन आनाकानी कर रहा है? यानी कि अगर सरकार कोई आदेश देती है तो क्या प्रशासन उसे ठीक तरीके से इंप्लीमेंट नहीं करवा पा रहा है? आखिर वो लूप होल कहां पर है जो लोगों की जान के साथ खिलवाड़ करने पर आमादा हो गया है और उस पर सख्त एक्शन क्यों नहीं लिया जाता है? जानलेवा प्रदूषण का कौन जिम्मेदार है? अगर आप घर से बाहर निकलेंगे तो आप ये देखेंगे कि विजिबिलिटी 100 से 200 मीटर भी नहीं है और ऐसे में दुर्घटनाएं वो लगातार बढ़ेंगी, वहां लोगों की जान जाएंगी। ऐसी हवा में, ऐसी दूषित हवा में अगर आप सांस लेंगे तो भी आपकी जान जा सकती है। कॉलर दर्शन जुड़े हैं हमारे साथ, सर अपनी राय रखें, आपके क्षेत्र का क्या हाल है?
क्षेत्र का भी बहुत बुरा हाल है जी। यहाँ भी प्रदूषण से बच्चे क्या बूढ़े क्या परेशान है सारे।
जी।
और मेरी भी एक राय है, इस जो वर्तमान में सरकार है बीजेपी की, गठबंधन की, जितने भी विधायक हैं, क्योंकि ये वोट मांगते हैं विधायक जब पब्लिक से, तो हम ये कहते हैं जितने भी उनकी वही विधानसभा है वो हेलीकॉप्टर के जरिए से भी केजरीवाल जी ने पानी की बौछार करी थी प्रदूषण को काबू करने के लिए, तो ऐसी ये जितने भी विधायक हैं हरियाणा में नब्बे के नब्बे, तो वो अपने क्षेत्र में अपने विधानसभा में हेलीकॉप्टर से पानी की बौछार करें ताकि ये जो प्रदूषण फैल रहा है ये काबू हो जाए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
मेरी ये खास।
बहुत शुक्रिया आपका जी, बहुत शुक्रिया सर आपका अपनी राय रखने के लिए। तो देखिए दर्शक भी ये राय दे रहे हैं कि कृत्रिम वर्षा इसे कहते हैं कि आप वहां पर वर्षा करवाएं, पानी की बौछार करवाएं, जिससे कहीं ना कहीं इस स्थिति से थोड़ी सी राहत जरूर मिलेगी। प्रदूषित हवा से आप कैसे बचाव करें वो ग्राफिक्स के जरिए समझने की कोशिश कीजिए कि दरवाजे और खिड़कियां बंद रखें, घर से बाहर ना निकले, एयर प्यूरिफायर भी लगाएं, पूरी बाजू के कपड़े पहने और जब तक बहुत ज्यादा जरूरी ना हो बाहर ना जाएं, अपने चेहरे को अच्छी गुणवत्ता के मास्क से ढकें। गर्भवती महिलाएं खास तौर पर घर में रहने के दौरान भी मास्क का इस्तेमाल करें। अस्थमा के मरीज, सांस के मरीज अपनी दवाइयां अपने साथ रखें और बाहर जाने से बचें। अपने घर के आसपास प्रदूषण कम करने के लिए पेड़ पौधे लगाएं, हवा को फिल्टर करने वाले पौधे घर में लगाएं, अदरक और तुलसी की चाय पिए। सांसों से शरीर में पहुंचे जहर को बाहर निकालने के लिए पानी बहुत अच्छा साबित हो सकता है, कारक साबित हो सकता है, तो ज्यादा से ज्यादा पानी पिए। अपने आहार में विटामिन सी, हल्दी और गुड़ का इस्तेमाल जरूर करें। साइकिलिंग करने से बचें, ज्यादा देर पैदल ना चले, बाहर ज्यादा वॉक ना करें। देखिए वैसे तो अगर आप घर से बाहर निकलते हैं, व्यायाम करते हैं, चलते हैं, साइकिलिंग करते हैं तो स्वास्थ्य आपका अच्छा होगा इसीलिए, लेकिन जो हवा अभी हम आप बाहर देख रहे हैं, जो प्रदूषण हम देख रहे हैं, उसमें अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं साइकिलिंग करने के लिए, योगा करने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए, तो ये आपके शरीर को और ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है ठीक करने के बजाय। इसीलिए आपको जरूरत है कि बाहर ज्यादा ना निकले, साइकिलिंग ना करें, इन तमाम चीजों का ध्यान रखें जो हम आपको ग्राफिक्स के जरिए लगातार समझा रहे हैं। नंबर्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं, इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं, अपनी राय Halla Bol के माध्यम से सरकार तक पहुंचा सकते हैं, अपने सुझाव आप सरकार को दे सकते हैं हमारे माध्यम से। हमारी जिम्मेदारी, हमारा दायित्व, हमारा कर्तव्य आपकी आवाज को सरकार तक पहुंचाना है, आपके मुद्दों को सरकार तक पहुंचाना है और आपकी परेशानियों को सरकार तक पहुंचाना है। साथ ही सुझाव भी पहुंचाए ताकि उससे कहीं ना कहीं कुछ राहत अगर मिल सकती है तो जरूर मिले। ये तस्वीर आप देखिए, ये ठंड की तस्वीर नहीं है, ये कोहरा, ये धुंध नहीं है, ये प्रदूषण है। और सोचिए कितना घातक साबित हो सकता है। ये सोचिए कि जिस हवा में आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है वो अगर आपके शरीर में जा रही है तो आपको कितना नुकसान पहुंचा सकती है। इसीलिए ये विचार करने का मुद्दा है सरकार के लिए भी और प्रशासन के लिए भी। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, जल्द लौटेंगे वापस। और ब्रेक के बाद Halla Bol में आपका एक बार फिर स्वागत है। दिल्ली एनसीआर की जानलेवा हवा आपकी जान ले सकती है, ये दूषित हवा आपकी जान पर बन सकती है और ऐसे में आप अपनी जान की रक्षा कैसे करेंगे वो उपाय हम आपको बता रहे हैं। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि दिल्ली एनसीआर की हवा कितनी ज्यादा दूषित हो गई है। इससे कई तरह की बीमारियां आपको हो सकती है, इससे विजिबिलिटी कम हो रही है जिससे हादसे ज्यादा हो सकते हैं। ऐसे में हर तरह से आपको अपना ध्यान रखना होगा। बात करते हैं पराली की। पराली जलाने से प्रदूषण होता है तो पराली नहीं जलाने के विकल्प नहीं है। और आतिशबाजी की बात कर रहे थे हम, दिवाली पर किस तरीके से देर रात तक आतिशबाजी की गई उसका यह नतीजा है। तो इसके जिम्मेदार आम जनता खुद है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने तो गाइडलाइंस दी थी लेकिन आम जनता ने इसे फॉलो नहीं किया। आपको अपनी रक्षा सबसे पहले खुद करनी होगी, आपकी सुरक्षा सबसे पहले आपकी खुद की जिम्मेदारी है, उसके बाद प्रशासन और सरकार की जिम्मेदारी है। ऐसे में हम सवाल ही पूछ रहे हैं कि क्या प्रशासन आनाकानी कर रहा है और बढ़ते प्रदूषण का जिम्मेदार कौन है और जो भी जिम्मेदार है सरकार कब एक्शन लेगी। लगातार Halla Bol में सवाल हम यही पूछ रहे हैं और नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। इन नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं, अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। जानलेवा प्रदूषण का जिम्मेदार कौन है, आपको क्या लगता है कौन इसके पीछे जिम्मेदार है और कौन सही तरीके से अपने काम को, अपनी जिम्मेदारी को नहीं निभा पा रहा, जिसकी वजह से इतना ज्यादा प्रदूषण हवा में फैलता जा रहा है जो आम लोगों की जिंदगी पर बनाया है। कॉल कर सकते हैं, नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। नंबर्स पे आप कॉल करके Halla Bol के प्लेटफॉर्म पर अपनी आवाज रख सकते हैं, Halla Bol के माध्यम से सरकार तक अपनी आवाज पहुंचा सकते हैं। आपकी आवाज को और बुलंद करना ये हमारा दायित्व है। और ऐसे में हम इस सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर प्रदूषण, बढ़ते प्रदूषण का जिम्मेदार कौन है और इसे कैसे कम किया जा सकता है, क्या विकल्प है, कौन जिम्मेदार है, तमाम सवाल है और इन सवालों के जवाब सरकार के पास ही है। अगर सरकार आदेश देती है, अगर सुप्रीम कोर्ट कोई गाइडलाइन तय करता है और फिर भी जनता उसे नहीं फॉलो कर पाती है उस पर नहीं इंप्लीमेंट कर पाती है तो उसके खिलाफ फिर सख्त एक्शन लिया जाए, लेकिन एक्शन लिया जाए, सरकार इस ओर सजग हो और इस तरीके से ही अब प्रदूषण को रोका जा सकता है। हालांकि हेल्थ इमरजेंसी लागू कर दी गई है और पांच अलग अलग राज्यों के जो नेतृत्व हैं वो मिलकर बैठक करेंगे, इसका कोई तोड़ निकालेंगे। लेकिन ये सब भी अब क्यों हो रहा है, शुरुआती दौर में ही क्यों नहीं हुआ? हालांकि हम हर साल देखते हैं कि दिवाली के बाद स्थितियां खराब होती जाती हैं, लेकिन इस बार इस स्थिति ने भयानक रूप ले लिया है, भयंकर रूप ले लिया और कहीं ना कहीं ये आम लोगों की जिंदगी पर बनाया है। और प्रदूषण की मार कौन कौन सा जिला कैसे झेल रहा है, एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या है, वो आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। फतेहाबाद में आठ सौ तिरासी, झज्जर में सात सौ, जींद में छह सौ और रोहतक में पांच सौ साठ है AQI। और ये कुछ उपाय हैं जिसे अपनाकर आप अपनी जान की रक्षा कर सकते हैं, जिसे अपनाकर आप सुरक्षित रह सकते हैं। अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो आप किन किन चीजों का इस्तेमाल करें, आप वो देखिए। और जिस तरीके से लगातार प्रदूषण जो है वो बढ़ रहा है, हवा दूषित होती जा रही है और मरीजों की संख्या भी बढ़ रही है। डॉक्टर्स भी सलाह दे रहे हैं कि अगर आप बीमार हैं तो घर से बाहर ना निकलें। अगर आपको अस्थमा या सांस संबंधी कोई भी बीमारी है तो आप कोशिश करें कि जब तक बहुत ज्यादा जरूरी ना हो आप घर से बाहर ना निकले। और कैसे आप परहेज कर सकते हैं, परहेज करके कैसे आप अपने आप को बचाकर इस दूषित हवा से रख सकते हैं, वो हम आपको ग्राफिक्स के जरिए लगातार समझाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस दूषित हवा से आंखों में जलन जैसी बीमारियां हो रही हैं, चेहरे पर जलन और चेहरे पर एलर्जी जैसी बीमारियां हो रही हैं। इस दूषित हवा के चलते विजिबिलिटी कम हो गई है, जिसके चलते हादसे लगातार बढ़ रहे हैं। और इन सबको कम करने का उपाय सिर्फ यही है कि सबसे पहले आप अपनी जिम्मेदारी को समझें, प्रशासन अपनी जिम्मेदारी को समझे और सरकार अपनी जिम्मेदारी को समझे। ये सभी अगर अपनी अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे तभी जाकर प्रदूषण कम हो पाएगा, क्योंकि लगातार जिस तरीके से प्रदूषण बढ़ रहा है ये सभी के लिए हानिकारक है। प्रशासन को जरूरत है इस तरफ ध्यान दे, सरकार ध्यान दे और आपकी सुरक्षा सबसे पहले आपकी जिम्मेदारी है, इसलिए आम जनता को भी ध्यान देना होगा। इसी के साथ Halla Bol में इतना ही। आप बने रहिए Haryana News के साथ। नमस्कार।